आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से इग्नू के अंदर री रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, री रजिस्ट्रेशन होता क्या है और किस तरह से आप सेकंड ईयर या फिर फाइनल ईयर में एडमिशन ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो में बने रहिए शुरू से लेके लास्ट तक। वीडियो की शुरुआत करता हूं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि री रजिस्ट्रेशन, री रजिस्ट्रेशन क्या होता है। तो री रजिस्ट्रेशन इस प्रोसेस को बोला जाता है। यदि आपने फर्स्ट ईयर में एडमिशन ले लिया है, उसके बाद जो सेकंड ईयर में एडमिशन और थर्ड ईयर में एडमिशन की प्रोसेस को री रजिस्ट्रेशन कहा जाता है। इसके बाद री रजिस्ट्रेशन कैसे करें, तो सिंपली यहाँ पे आपको मैं पूरी जानकारी बताऊंगा। सबसे पहले आपको इग्नू समर्थ पे जाके री रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। सेकंड ईयर या फाइनल में एडमिशन लेने के लिए री रजिस्ट्रेशन करना होता है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको कोई भी ब्राउजर में जाना है, यहाँ पे आपको इग्नू सर्च कर देना है। तो जैसे ही यहाँ पे इग्नू सर्च करेंगे, ये उसकी ऑफिशियल वेबसाइट जो पहला लिंक है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। देखिए जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे enrolment number, ID and alerts का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे अलर्ट्स में यदि आपका री रजिस्ट्रेशन का टाइम आ चुका है तो यहाँ पे री रजिस्ट्रेशन का न्यू करके आ जाएगा। अदरवाइज यहाँ पे आपको एनरोलमेंट नंबर, यहाँ पे आपका code, programme code and date of birth करके यहाँ पे आपको चेक स्टेटस पे आपको क्लिक कर देना है। देखिए जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे इसके बाद में जो आपका जो भी मेन्यू है वो सारा इसमें शो हो जाएगा। इसके बाद में आपको सिंपली इसके नीचे री रजिस्ट्रेशन का स्टेप्स देख रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे कुछ हिदायतें हैं, ये हिदायतें आपको पढ़ लेना है। तो सिंपली जैसे मैं सारी हिदायतें पढ़ लेता हूँ और पढ़ने के बाद सिंपली यहाँ नीचे आपको जाना है। तो सिंपली यहाँ जो चेक बार का है I understand and read, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में प्रोसेड फॉर री रजिस्ट्रेशन, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। देखिए जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे स्टूडेंट पोर्टल इग्नू का जो भी है समर्थ, यहाँ पे अकाउंट ओपन हो गया है। यदि आपने अकाउंट नहीं बना रखा है तो अकाउंट भी बना के यहाँ पे आप लॉगिन कर सकते हैं। यदि आपने अकाउंट बनाना नहीं आता तो एक वीडियो मैं एंड में दे दूंगा, वहाँ से भी आप देख के सीख सकते हैं। तो सिंपली यहाँ पे अपना यूज़र नेम, पासवर्ड और कैप्चा कोड लॉगिन करना है। देखिए जैसे ये सारी जो, जो भी कैप्चा कोड है या फिर पासवर्ड है, ये सारे इंसर्ट करने के बाद में सिंपली यहाँ लॉगिन पे हम क्लिक करेंगे। देखिए जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो इग्नू समर्थ अकाउंट है वो इस तरह से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे डैशबोर्ड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जैसे डैशबोर्ड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे प्रोफाइल, माई सर्टिफिकेट पे क्लिक करेंगे तो माई सर्टिफिकेट्स, ये सारे इसमें शो हो जाएंगे। तो यहाँ से आपको री रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। स्टूडेंट पे जैसे क्लिक करेंगे री रजिस्ट्रेशन, तो यहाँ री रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है। देखिए सारी क्लिक करने के बाद में यहाँ मास्टर एम एच डी प्रोग्राम है तो यहाँ पे प्रोग्राम पे क्लिक करना है। ये इस पर सारी डिटेल्स आ गई कि आपने क्या-क्या जो फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया था उसके क्या-क्या लिया हुआ था। तो यहाँ पे सारी डिटेल यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। इसके बाद यहाँ थोड़ा नीचे जाओगे तो माई कोर्सेज, जो कि पहले आपने कितने कोर्स लेके रखे थे वो सारे कोर्सेज इसमें शो हो जाएंगे। अब इसके बाद में आपको सेकंड ईयर में एडमिशन लेना है तो इसके लिए थोड़ा सा नीचे जाना है। यहाँ पे देखिए थोड़ा नीचे करेंगे हम तो यहाँ पे click here to select our course, तो ये जो सेकंड ईयर का री रजिस्ट्रेशन, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। देखिए जैसे हम क्लिक करेंगे स्टडी मटेरियल का जो भी प्रोसेस है, यदि आप ऑफलाइन मंगाना चाहते हैं या फिर ऑनलाइन मंगाना चाहते हैं तो इसमें से कोई भी एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए। जैसा कि मैं पहला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूं जिसमें मुझे 50% का डिस्काउंट ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो मैं यहाँ पे 50% का डिस्काउंट के क्लिक करता हूँ। इसके बाद मैं यहाँ ग्रुप सेलेक्ट ग्रुप, तो ये जो ग्रुप है इसमें बहुत सारे ग्रुप है, इसमें आप जो भी सब्जेक्ट आपको अच्छे लगते हैं वो ग्रुप आप इसमें सेलेक्ट कर लिए। देखिए जैसे मैंने यहाँ पे सारी चीज़ सेलेक्ट कर ली है, सेलेक्ट करते ही यहाँ पे जैसे कि मैंने ग्रुप वन यहाँ पे सेलेक्ट कर दिया तो उसके सब्जेक्ट ये शो हो जाएंगे कि ये ये इसके सब्जेक्ट है। और सिंपली यहाँ पे कुछ इलेक्टिव है कुछ कंपलसरी है, तो यहाँ पे सिंपली आपको अच्छे से देख लेना है और उसके बाद नेक्स्ट क्लिक करना है। देखिए जैसे ही नेक्स्ट या सबमिट पे क्लिक करेंगे तो पेमेंट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे पे टू गेटवे, तो पे टू गेटवे पे आपको क्लिक करेंगे तो पेमेंट डिटेल आपकी इस तरह से शो होगी। Click here to make payment पे आपको क्लिक कर देना है कि आपकी जो पेमेंट है वो इतनी है, आपको देनी पड़ेगी। तो सिंपली यहाँ पे जैसे हम क्लिक here to payment पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पेमेंट ऑप्शन देखने को मिल रहा है कि फ़ोन पे, यूपीआई, भारत पे, गूगल पे या फिर इंटरनेट बैंकिंग, किसी एक को आप सेलेक्ट कर लेना है। तो ये सिंपली मैं किसी एक को सिलेक्ट कर लेता हूँ। देखिए जैसे ही यहाँ पे एक को सिंपली सिलेक्ट कर लूँगा, इसके बाद नीचे जो सिंपली ऑप्शन है पे नाउ, तो यहाँ पे जैसे कि मैंने फ़ोन पे पे क्लिक कर लिया है और पे नाउ पे क्लिक कर दिया है। पे नाउ पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये जो फ़ोन पे का ऑप्शन मैंने सेलेक्ट किया था तो फ़ोन पे के एप्लीकेशन पे चला जाएगा और यहाँ से आप पे जितना भी अमाउंट है वहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो सिंपली मैं फटाफट इसको पे कर देता हूँ। देखिए जैसे ही यहाँ पे पे कर देंगे तो यहाँ पे जो भी पासवर्ड है वो करने के बाद में कनेक्टिंग सिक्योरली, तो यहाँ से आपकी जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली इसमें इग्नू के जो भी आपके, जो भी इग्नू का है उसमें चली जाएगी। तो यहाँ पे जो है आपका एडमिशन हो गया। Information transaction was not successful अभी शो कर रहा है। तो अभी दोबारा से हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे ट्रांजिशन आपका सक्सेसफुल हो गया है। देखिए क्लिक here to करते ही यहाँ पे जो सारे कोर्सेज है वो इस तरह से शो हो गए हैं। तो यहाँ पे आपकी जो पेमेंट है वो प्रोसेस में हो गई है। अभी आपका सेकेंड ईयर का जो एडमिशन है री रजिस्ट्रेशन वो हो चुका है, क्योंकि यहाँ पे देखिए बहुत सारे सब्जेक्ट है first year and second year के मिला के आपके दोनों effective compulsory and elective subject जो भी है वो इसमें शो हो गए हैं। तो इस तरह से आप री रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं।
अभी यहाँ पे मैं जैसे बैक जाता हूँ, होम पे आप क्लिक करते हैं, इसके बाद चेक करते हैं कि आपका री रजिस्ट्रेशन हुआ है नहीं हुआ। तो यहाँ हिस्ट्री री रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है। देखिए जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन देखने को मिला, स्टेटस सबमिटेड। तो अब जैसे प्रिंट पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पूरी डिटेल्स शो हो रही है, टाइमिंग और किस टाइम पे और कितनी पेमेंट हमने ट्रांजिक्ट की है। तो इस तरह से यहाँ पे पेमेंट ये जो भी आपका री रजिस्ट्रेशन है हो चुका है। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। यदि फॉलो नहीं किया तो ज़रूर फॉलो कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।